तो आज यूपीएससी का EPFO एंड APFC का एग्जाम था, असिस्टेंट Provident Fund Commissioner. इसी है इसका जो एग्जामिनेशन पेपर, मतलब क्या ना Question Paper है। तो APFC यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो सामान्य अध्ययन मतलब General Studies का पेपर है, यही प्रिलिमिनरी है basically, assistant Provident Fund Commissioner है। तो इसका पेपर मेरे पास आ चुका है। देखो यहाँ पर आरसी दे दिया एक तो पार्ट वन में अंग्रेजी का, यहाँ पर पूरा आरसी है। आरसी के साथ साथ आपको यहाँ पर पांचों क्वेश्चंस है। उसके बाद है आपको पैराजाम्बल, यहाँ पर पैराजाम्बल दे चुका है ऑलरेडी, हैव बीन जाम्बल्ड बोल के। तो पैराजाम्बल के साथ साथ यही सब क्वेश्चंस है, you can go through that, because क्या होता है ना, कैट के साथ साथ ये सब एग्जाम भी कोई कोई देते हैं, वो मैं जानता हूँ। तो इसीलिए उन लोगों के लिए यहाँ पर देखो, यहाँ पर इडियम्स का है, यहाँ idioms and as well as your phrasal verb का, तो यहाँ पर क्वेश्चंस दे चुके थे अंग्रेजी का। That is very easy question I think. And उसके बाद आता है पार्ट बी। पार्ट बी में देखो यार mathematics and the general studies, यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको हिंदी में दिया हुआ है और यहाँ पर दिया हुआ है आपको इंग्लिश में। So you can go through that in any language is because it is the most vital examination. बहुत सीट था आज। तो यहाँ पर देखो the basic question they have asked, okay. So यहाँ पर आपको देखिए बहुत सारा चीज़ है। तो question paper is very good, but however it is आपको स्पीड में करना पड़ेगा। दो घंटा में 120 क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसीलिए ऑप्शन भी है यहाँ पर, आप लोग देख सकते हो। पूरा Question Paper ही मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर, मेरा कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज जो किया है किया है, अब जो हो गया हो गया, अब आंसर को थोड़ी आप हेल्प करना पड़ेगा। सो बेसिक हिस्ट्री जियोग्राफी ये सबसे पूछा है, लेकिन फिर भी आपको क्वेश्चन आपको ठीक है, मतलब क्या ना बहुत टफ है नहीं। तो अगर आपको बेसिक नॉलेज है एंड आपको party related, parliament related, supreme court, high court, ये सब रिलेटेड है, क्योंकि क्या होता है ना, कोई कोई यूपीएससी के प्रिपरेशन के साथ साथ ये सब भी पढ़ते होंगे, ठीक है। मतलब कैट भी देता है, यूपीएससी के प्रिपरेशन करते हैं, एसएससी सीजीएल देते हैं, उसके बाद आपको आईबीपीएस का जितना सारा एग्जाम होता है, मतलब क्लर्कशिप का एज वेल एज आपको पीओ का एग्जाम है उसको भी देते हैं। तो इसीलिए ये जो फॉर्म फिलअप किया था इस बार मार्च महीने में एंड अप्रैल महीने में जो फॉर्म फिलअप हुआ था, उसी का एग्जामिनेशन का पार्ट है। तो इसी का जो आपको जो पेपर है उसी मैं दिखा रहा हूँ, तो you can go through that. तो वन सेकेंड आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा, मतलब क्या ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, अगर कैट का पेपर पहले आता था, जैट का पेपर पहले ऐसे ही आता था, लेकिन अभी तो ऑनलाइन हो चुका है। बट हाउएवर इट इज़, देखो दो घंटा में 120 क्वेश्चन दिया है, मतलब पर question have allotted one minute, okay. तो ऐसे ही है, जस्ट बिकॉज, uh, जो प्रिलिमिनरी क्वेश्चंस होते हैं तो आपको क्या ना बहुत कम टाइम पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपको सॉल्व करना पड़ेगा, तब जाके आपको एक जगह में जाकर आप खड़ा करेंगे, उसके बाद आपको मेंस होगा, नहीं तो मेंस नहीं होगा तो आज का डेट में पीआई हो जाएगा, तो आपको Provident Fund Commissioner या आपको कमिश्नरेट में आपको सिलेक्शन किया जाएगा। And it is a executive post, तो आप लोग बिल्कुल ऑप्ट कर सकते थे अगर आपने फॉर्म फिलअप। इसीलिए क्या बोलते हैं ना, हम थोड़ा सा ध्यान रखियो मेरा चैनल में, मैं चैनल पे हर बार अनाउंस करता रहता हूँ बिकॉज लॉट्स ऑफ जॉब्स के बारे में भी मैं आजकल देता रहता हूँ, क्योंकि जॉब भी बहुत इंपॉर्टेंट है। को, कोई कोई आपको अप्लाई करते रहता है बिकॉज साथ साथ कैट के प्रिपरेशन के साथ साथ, एज बिकॉज होता है किसी का, जैसे कि मैं जॉब भी करूँगा मैं एंड साथ साथ प्रिपरेशन भी करते रहूँगा। तो यहाँ पर स्पेस फॉर राफ वर्क यहाँ पर दे चुका है उन लोग, दो तीन पेज पन्ना का, तो यहाँ पर किया है। उसके बाद आपको test booklet of general studies, यहाँ पर देखिए test booklet APFC assistant provident fund commissioner, दो घंटा का एग्जाम है and maximum marks is three hundred, मतलब कहना हंड्रेड ट्वेंटी क्वेश्चन है, थ्री हंड्रेड मार्क्स है। तो यहाँ पर part one, part A, part B में दिया हुआ है। Part A printed in English and part B is basically printed in both Hindi and English. तो there is penalty of one third marks, तो तीन में तीन गलत क्वेश्चन करोगे तो एक मार्क आपको डिडक्ट हो जाएगा। And there is if the question is left blank so no penalty will be there. तो lots of things are there, but however it is if you have already applied then you can go through that is because इसका एग्जाम तीन चार साल में एक बार होते रहता है, तो आप लोग ऑप्ट कर सकते हो एज बिकॉज इसका फाइनेंस बैकग्राउंड है या आपको जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का भी जो आपको कैंडिडेट है वो भी आपको इसको दे सकते थे। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ थोड़ा सा ध्यान दो, मेरा चैनल पे मैं ऑटोमेटिक बताता रहता हूँ ये सब एग्ज़ाम के बारे में, एज बिकॉज एग्ज़ाम तो देना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कोई कोई यूपीएससी का प्रिपरेशन करते हैं तो हम लोग जाकर बताते हैं कि कैसे हमारा एमटीएस का पोस्ट निकल जाए। कोई कोई आईआईएम अहमदाबाद, बेंगलोर, कलकत्ता का कोशिश करता है, एग्जाम देने के टाइम पे सोचता है कि कैसे हमारा कैप आईआईएम से कॉल आ जाए, लास्ट में बोलेगा कैसे हमारा आईआईएम बोधगया या आईआईएम भाई भाईजाक में हमारा हो जाए। तो ऐसे ही है movement. So once again thanks for the watching this video, please do like, share, comment and subscribe to my channel and don't forget to the bell icon. Thank you, best of luck, God bless you guys. दोस्त लोगों के बीच में ये वाला मैसेज शेयर कर दो, वीडियो को पेरेंट्स लोगों को शेयर कर दो, सब्सक्राइब करो मेरा चैनल को एंड लाइक करो वीडियो को। वीडियो में कमेंट बॉक्स में बताइए आपको क्या क्या नया चीज़ चाहिए, तब तो जाकर बहुत सारी चीज़ में हो जाएगा। Thank you, best of luck, God bless you guys.